हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का आज के फैंटेसी प्रीव्यू में। मुकाबला है यहाँ पे हैदराबाद बनाम चेन्नई जो खेला जाएगा एट हैदराबाद। एक बहुत ही हाई स्कोरिंग लास्ट गेम याद था एंड वो था high score of the IPL, but ये गेम में पिच अलग होगी तो इंश्योर आप प्रीव्यू एंड तक देखिए। ऑल्सो फ्री टिकट का गिव अवे होने वाला है इस गेम में, तो बहुत सारी एक्साइटिंग चीजें। इंश्योर आप प्रीव्यू स्टार्ट से एंड पूरी तरीके से देखिए। एंड विन प्रिडिक्शन मेरी इस गेम में सनराइजर्स हैदराबाद की तरफ 60% मिनीज 40% एसएल्स खेलेंगे इस मुकाबले में एंड बाकी सारे रूल्स जो है similar as a previous games. अब चलते हैं आगे की तरफ, हमारे फेवरेट टैक्टिकल कॉर्नर की तरफ। इस गेम में दोनों टीम्स काफी similarly matched up, strong middle order, साथ साथ में बॉलिंग में कुछ कंसर्न्स। अगर आप देखें दोनों टीम्स येलो ऑल थ्रू आउट, क्योंकि ऐसे कोई डोमिनेटिंग बॉलर इन्हें मिले नहीं है इन एनी फेज। एंड अगर आप देखें कि अगर है भी, जैसे पथिराना ने काफी डोमिनेट किया, बट प्रॉब्लम क्या है कि वो एक अकेले हैं, कोई भी सपोर्टिंग रोल में नहीं है उनके साथ, तो अगर उनका दिन नहीं रहा तो प्रॉब्लम्स वहां पे हो सकती है। वाइल बैटिंग मिडिल ऑर्डर इन दोनों टीम्स की बहुत ही ज्यादा स्ट्रॉन्ग एंड सीएसके की टॉप ऑर्डर ने भी काफी अच्छा किया है, वाइल एसआरएच के लिए हेड ने ठीक ठाक यहाँ पे काम किया है। तो डेथ बॉलिंग एक कंसर्न है and power pack middle order है, तो काफी आप रन देख सकते हैं यहाँ पे। बट मैंने आपको बताया था पिच में एक ट्विस्ट है, वो क्या ट्विस्ट होगी वो मैं बताऊंगा आगे आपको एट द पिच रिपोर्ट. उसके अलावा ऑफ कोर्स ये अमेजिंग कॉन्टेस्ट चल रहे हैं, 19 में आपको मिल रही है रॉयल एनफील्ड, 15 में आईफोन 15 एंड 49 में थार। कैसे आप एक या मल्टीपल टीम से ज्वाइन कर सकते हैं कॉन्टेस्ट, ऐप का लिंक है वीडियो के डिस्क्रिप्शन में। mymaster11 पे ये कॉन्टेस्ट ऑलरेडी अवेलेबल है एंड सीरीज लीडरबोर्ड भी यहाँ पे चल रही है। Remember to join us at the rate Fantasy Cric Pro on Twitter and Telegram. Final teams and updates यहीं पे मिलेंगे एंड इंश्योर करें कि जो लिंक है इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में वहीं से जुड़िए, ताकि आप कोई भी फेक चैनल से ना जुड़े। जैसे आपको दिख रहा है यहाँ पे लिखा हुआ है no prime and no paid. And remember to like, comment, share and subscribe. अगर आप नए हैं तो इंश्योर आप बेल आइकन हिट करिए ताकि जो आगे के वीडियोस आए उसके आपको नोटिफिकेशंस ऑटोमेटिकली आते रहे। Clear weather expected for this game and एक पूरा यहाँ मुकाबला देखने को मिलना चाहिए। अब चलते हैं पिच रिपोर्ट की तरफ। सबसे इंटरेस्टिंग चीज इस मुकाबले की, सीएसके वर्सेस एसआरएच वाला जो गेम है ब्लैक सॉइल पिच पे खेला जाएगा, वाइल जो एमआई वर्सेस एसआरएच का गेम था वो एक रेड सॉइल के पिच पे खेला गया था। अब एक की फर्क क्या होता है, रेड सॉइल की पिच में थोड़ा ज्यादा पेस एंड बाउंस होता है, मतलब to play through the line थोड़ा ज्यादा आसान हो जाता है। वाइल ब्लैक सॉइल वाली पिच पे बॉल थोड़ी सी लो रहती है, कभी कभार वेरिएबल बाउंस होता है एंड स्पिन भी थोड़ा ज्यादा रहता है। एंड माइकल हसी ने ये भी कहा कि पिच थोड़ी ज्यादा ड्राई है। अब इसका ये मतलब नहीं है कि यहाँ पे 100 रन या 120 रन में टीम सिमट जाएगी। इसका ये मतलब है अगर आपने लास्ट गेम में दो सौ, टू फिफ्टी प्लस देखा, मे बी उस गेम, ये गेम में वो ना हो, मे बी यहाँ पे एक 150 टू 180 रेंज वाला यहाँ पे गेम हो सकता है। तो इस बात का ध्यान रखिए एंड थोड़ा ज्यादा बहुत लोग कैरी अवे हो जाएंगे सारे बैटर्स लेने के लिए इस मुकाबले में because of the venue.
बट ये चीज़ आपके लिए बहुत ध्यानपूर्वक होनी चाहिए इस मुकाबले में, तो बिल्कुल इस बात का ध्यान रखिए। अब चलते हैं एक्सपेक्टेड प्लेइंग इलेवेंस के लिए एंड यहाँ पे एक की कंसर्न फॉर चेन्नई, मुस्तफिजुर रहमान की अवेलेबिलिटी पूरी तरीके से कंफर्म नहीं है, while for SRH same issue with T Natarajan. तो देखते हैं कि कौन से प्लेयर्स इस मुकाबले में उतरते हैं ऑन द फील्ड। उसके अलावा काफी सिमिलर लाइनअप्स यहाँ पे हम एक्सपेक्ट करेंगे। अब बात करते हैं उस Match Ticket Giveaway की एंड कैसे आप इसे रिडीम कर सकते हैं। तो आप Twitter पे जाएंगे, मेरे मैंने Twitter के लिंक, ये जो ट्वीट है उसका वीडियो में डिस्क्रिप्शन में डाला हुआ है मैंने कि कहाँ से आप जाके कॉन्टेस्ट में पार्टिसिपेट कर सकते हैं। आप कैसे पार्टिसिपेट कर सकते हैं, किसी प्लेयर का बैट यहाँ पे अटैच्ड है, आपको क्या करना है, सिंपली आप जाके ये ट्वीट देखिए एंड गेस करिए कि किसका बैट है। फ्लैश डॉट को की तरफ से कॉन्टेस्ट करेंटली चल रहा है, तो जल्दी से जाके पार्टिसिपेट करिए एंड गेस करिए कौन से प्लेयर का ये बैट है एंड मे बी आप हो सकते हैं वो लकी विनर जिन्हें ये मिले free match ticket. So don't miss out on the chance. अब चलते हैं सनराइजर्स हैदराबाद की तरफ। तो पहले प्लेयर यहाँ पे मयंक अग्रवाल, इनका फॉर्म कुछ खास नहीं रहा है, हमें पता है कि ये जो इन स्विंगिंग बॉल है उससे थोड़ा सा चिंतित रहते हैं, साथ साथ में शॉर्ट डिलीवरीज के सामने भी नंबर्स कुछ खास नहीं। वर्सेस चेन्नई भी 15 का एवरेज एंड एट हैदराबाद भी 18 का एवरेज, तो अभी के लिए बेस टीम में लेना मुश्किल होगा। एंड दीपक चहर जाने जाते हैं for that in swinging delivery and matchup भी है इनके सामने, तो not too many things going in his favour. Let's see कैसा जाता है इनके लिए मुकाबला। ट्रेविस हेड ऑफकोर्स आपकी बेस टीम में रहेंगे एंड एक अच्छी पावर प्ले में स्टार्ट वापस दे सकते हैं। पहले गेम में भी बिलो 10 ड्रॉप हुए, सेकंड गेम में भी 19 पे ड्रॉप में ये आउट हो गए थे, मतलब एक अर्ली चांस देने का मौका मे बी यहाँ पे मिल जाए, उस बात का बिल्कुल ध्यान रखिएगा। अभिषेक शर्मा अच्छे लगे in the last set of games versus CSK, अच्छा खासा एवरेज एट हैदराबाद भी ठीक ठाक किया, लास्ट गेम के नंबर्स ने थोड़ा सा उसको अपवर्ड स्क्यू किया है। अब ये ऐसे टाइप के प्लेयर हैं कि क्विक फायर आपको स्टार्ट दे सकते हैं। मिडिल ओवर्स में अगर तीक्षणा नहीं खेलते हैं तो फिर इनके सामने ऐसा कोई अच्छा खासा पेसी थ्रेट नहीं होने वाला, तो वापस एक अच्छी पारी इनसे आप यहाँ पे एक्सपेक्ट कर सकते हैं। राहुल त्रिपाठी पॉसिबल है यहाँ खेले या अब्दुल समद की जगह फिनिशिंग ऑर्डर में खेले। Let's see if he gets a position in this game, but CSK के सामने 28 का एवरेज तो ठीक ठाक नंबर्स है एंड स्पिन को अच्छा खेलना सीएसके के सामने एक बहुत बड़ा इंपॉर्टेंट रोल रहेगा जो ये अच्छा खेलते हैं। तो let's see if he gets a spot in this game. Aiden Markram 3 matches 42 run versus CSK. एक बात का ध्यान रखिए, जैसे एडन मार्करम आएंगे ऑन द पिच, दूसरी तरफ से आएंगे Ravindra Jadeja to bowl his left arm spin. बहुत बार आउट हो चुके हैं पहले एंड अगर ये ब्लैक सॉइल पिच पे थोड़ा सा भी लो बाउंस रहा तो फिर एडन मार्करम की तकलीफें वहां पे बढ़ जाएंगी। डोंट बी सरप्राइज वो कट करके वहां पे पॉइंट पे कैच दे दें या तो बोल्ड एलबीडब्ल्यू यहाँ पे हो सकते हैं, तो इस बात का बिल्कुल ध्यान रखिए।
उसके अलावा ये भी पॉसिबल है कि ये कुछ ओवर्स ऑफ स्पिन आके करे इस मुकाबले में। सो लेट्स सी, ऑब्वियसली आपके बेस टीम में बने रहेंगे ये, बट ये थ्रेट्स रह सकते हैं उनके लिए इन ग्रैंड लीग्स। और Heinrich Klaasen straight forward keeping choice, Dhoni बहुत अच्छा खेले in the last game but बहुत लो आ रहे हैं, तो वो एक कंसर्न पॉइंट है। ये आपको बैटिंग कीपिंग वैल्यू देंगे, प्लस एक very good captaincy vice captaincy choice, specially अगर पिच ये भी कहा जाए कि 170 180 वाली पिच है पिच रिपोर्ट, तो भी इनका काम वहां पे अच्छा खासा बन सकता है। शाहबाज अहमद, इनका role with the ball interesting रह सकता है अगर शिवम दुबे जल्दी आउट हुए। अगर शिवम दुबे रहे क्रीज पे तो फिर इनको कुछ खास मौका नहीं मिलेगा with the ball. With the bat ठीक ठाक किया है, बट ऑफ कोर्स अपॉर्चुनिटी एक कंसर्न रहेगी क्योंकि कुछ लेफ्ट हैंडर्स हैं सीएसके के लाइनअप में। तो जब लेफ्ट हैंडर्स हैं तो रोल बढ़ेगा किसका, वॉशिंगटन सुंदर का। फाइनली लास्ट गेम में आए, कुछ खास नहीं कर पाए, बट इस गेम में रोल इनका थोड़ा ज्यादा बढ़ सकता है क्योंकि रचिन रविंद्र, शिवम दुबे एंड रविंद्र जडेजा, इनके जो तीन in form important batter specially Rachin and Dube, वो होंगे लेफ्ट हैंडर्स, तो मे बी यहाँ पे वॉशिंगटन सुंदर का दिन बन सकता है। जीएल में क्या कर सकते हैं आज आपके लिए। Pat Cummins 10 matches 6 wickets versus CSK, कुछ खास नंबर्स नहीं। I don't know इस पिच से कितना और कितनी हेल्प मिलेगी इन्हें। At Hyderabad 5 matches 3 wickets, but अगर आप दो बॉलर्स ले रहे हैं आपकी पहली तो आंख जाएंगी towards Pat Cummins and Pathirana, plus ये आपको बैट से कुछ वैल्यू लाके दे सकते हैं। भुवनेश्वर कुमार ठीक ठाक नंबर्स ही, 18 matches 11 wickets, nothing too strong and I don't know कि इन कंडीशन से कुछ खास हेल्प मिलेगी या नहीं। अब तक फॉर्म इनके साथ रहा नहीं है, तो अभी के लिए एक 50-50 पिक ही रहेंगे पहले बॉलिंग में और जीएल में कुछ टीम्स में ट्राई कर सकते हो। टी नटराजन आते हैं तो फर्स्ट बॉलिंग में डेफिनेटली मेरी बेस टीम में रहेंगे ये। 4 matches 8 wickets versus CSK and at Hyderabad भी अच्छा किया इन्होंने, तो if he is in the team he is definitely in my base team, specially if he is bowling first. Mayank Markande, अगर ये पिच स्लो लो या टर्न कुछ भी इनमें से एक साइन दिखाती है तो इनका काम वहां पे बढ़ जाएगा। याद करिए कुछ साल पहले ये आए थे मुंबई इंडियंस की तरफ से एंड धोनी को वो एलबीडब्ल्यू किया था, जो एक मैच टर्निंग मोमेंट था एट दैट पॉइंट, एंड काफी इंप्रेस किया उन्होंने now and then जितने भी अपॉर्चुनिटीज मिले इन्हें। 4 मैचेस 5 विकेट्स विद CSK and at Hyderabad भी ठीक ठाक किया इन्होंने, सो मे बी ये पिच इन्हें एड करें एंड सेकंड बॉलिंग में और भी डेंजरस हो सकते हैं। उमरान मलिक, अगर नटराजन नहीं खेलते तो पॉसिबल है कि इनका रोल वापस बनेगा इस मुकाबले में। सीएसके के सामने एक भी विकेट नहीं लिया है। इनके साथ क्या है वो एक्स फैक्टर वाला पॉइंट है कि पेस बहुत सारा है, जैसे हमने देखा विद मयंक यादव जो काफी ज्यादा एक्यूरेट है in comparison to him, but अगर इनका दिन रहा, इन्होंने पिच पे बॉल ठीक से वहाँ वहाँ पे गुड लाइन एंड लेंथ पे डाली तो हो सकता है 3-4 विकेट ले जाए, बट वो सिर्फ एक जीएल में आप कर सकते हैं क्योंकि अब तक वो फॉर्म इन्होंने दिखाया नहीं है कि आप स्मॉल लीग में बैक कर पाए। Exchange22 पे भी अच्छा खासा लीडर बोर्ड चल रहा है। आपको क्या करना है, सिंपली साइन अप करना है, रुपीज हंड्रेड रियल कैश मिल जाएगा आपको in your deposit wallet and फिर आप खेल सकते हैं। ट्राई करिए आप, मजा आए तो खेलिए, नहीं मजा आए तो मत खेलिए, सिंपल एज दैट.
And no TDS no GST on this application. अब चलते हैं चेन्नई सुपर किंग्स की तरफ। रचिन रविंद्र अच्छे टच में लगे, लास्ट गेम में जल्दी आउट हो गए एंड ऋतुराज भी जल्दी आउट हो गए। ये थोड़ा सा बॉल को काफी रिस्की खेलते हैं एट द स्टार्ट, सो एक आध चांस दे सकते हैं इनिशियली, बट एक बार सेट हो गए तो फिर इनसे तो भगवान ही बचाए। ऋतुराज गायकवाड़ भी सिमिलर लेफ्ट आर्म पेस के सामने थ्रेट रहा। लास्ट गेम में हमने कॉल किया था कि खलील अहमद इनके लिए रिस्क रहेंगे एंड उन्होंने ही आउट किया। वापस इस गेम में नटराजन के सामने मैचअप है, जिसका ये भी मतलब है कि नटराजन का खेलना SRH के लिए और भी जरूरी हो जाता है, क्योंकि उनके सामने अगर ये जल्दी आउट नहीं हुए तो वर्सेस SRH बहुत ही ज्यादा अच्छे नंबर 62 की एवरेज, अगर अगर वो अच्छी बैटिंग वाली पिच रही तो इनका काम और ज्यादा इंपॉर्टेंट हो जाएगा। अजिंक्य रहाणे लास्ट गेम में काफी अच्छे लगे, बहुत सारे इंप्रेसिव शॉट्स खेले इन्होंने। वर्सेस SRH 25 की एवरेज एंड एट हैदराबाद भी 25 की एवरेज, तो ठीक ठाक एवरेज नंबर्स यहाँ पे कह सकते हैं, बट अच्छी बैटिंग पिच पे इनका रोल CSK के लिए और भी बढ़ जाएगा। डैरिल मिचेल ये आपको कुछ ओवर्स मीडियम पेस भी डाल के दे सकते हैं, प्लस मिडिल ऑर्डर में एक अच्छे बैटर है, फिनिशिंग ऑर्डर में भी अच्छा करते हैं। Shots all around the ground and definitely base team में जगह मिलेगी। ऐसे ऐसे टाइप के प्लेयर है, पहले 10-15 रन में इतना रिस्क नहीं लेते, तो फैंटेसी वैल्यू भी आपको ठीक ठाक मिली जाती है हर गेम में। शिवम दुबे, हमें हमेशा लगता है कि भाई ये ज्यादा रिस्क लेंगे तो जल्दी विकेट दे सकते हैं, बट ये हर गेम में रन भी मार के जा रहे हैं, इन काफी अच्छा कर रहे हैं। डेफिनेटली आप इन्हें भी ट्राई कर सकते हो इन योर टीम। अगर बहुत ही अच्छी बैटिंग पिच है तो फिर आप इन्हें बैटिंग में जरूर लोड कर सकते हैं उस तरफ। रविंद्र जडेजा, अब ये मेरे हिसाब से इस गेम में अगर ब्लैक सॉइल पिच पे कुछ भी वेरिएबल बाउंस रहा है, एक X factor captaincy vice captaincy choice, सब लोग इन्हें इग्नोर करेंगे क्योंकि इनका फॉर्म नहीं है। आप इनका डेटा देखिए, 22 मैचेस में सिर्फ 8 विकेट्स एंड एट हैदराबाद 7 मैच में सिर्फ 2 विकेट्स। तो आप डेटा देखेंगे, आप इनका रिसेंट फॉर्म देखेंगे एंड आपको लगेगा कि चलो भाई इन्हें छोड़ देते हैं, बट आप सामने ये बात भी देखिए कि सामने इनके क्लासन एंड मार्करम एंड मार्करम अगर कोई भी बॉलिंग टाइप के सामने परेशान हुए हैं तो वो है रविंद्र जडेजा के जैसे बॉलर्स, तो वहां पे एक उनके लिए मैचअप फेवरेबल बनता है। प्लस मिडिल ऑर्डर में आपको कुछ रन्स भी बना के दे सकते हैं, एलबीडब्ल्यू बोल्ड बोनस पॉइंट्स के साथ गेम में आएंगे, कैचिंग पॉइंट्स के साथ गेम में आएंगे। तो मेरे हिसाब से एक एक्स फैक्टर पिक, स्पेशली अगर स्पिन के लिए कुछ भी मदद रही इन दिस ट्रैक, अगर फ्लैट पिच है तो फिर ऑफकोर्स वही क्लासन वाला गेम यहाँ पे बन। महेंद्र सिंह धोनी, ज्यादा कहने की जरूरत नहीं है इनके बारे में, काफी अच्छे खिलाड़ी एंड क्या ही कहें, आप मोस्ट डे स्पिन से वैल्यू एक्सपेक्ट कर सकते हैं, बट जितनी बैटिंग मिलेगी वही हिसाब से।
फिर चलते हैं तुषार देशपांडे की तरफ। लास्ट कुछ गेम्स में डेथ में डाल रहे थे, बट लास्ट गेम जो था फिफ्टींथ ओवर तक कोटा इन्होंने कंप्लीट कर दिया था, तो वो हिसाब से मुश्किल होगा इन्हें लेना, बट जीएल में ट्राई कर सकते हैं। काफी शार्प डाल रहे थे एंड लास्ट गेम में भी एक्सपेंसिव नहीं थे ये। Deepak Chahar power play bowler Mayank Agarwal के सामने अच्छा मैचअप, में भी एक दो विकेट स्टार्टिंग में निकाल पाए, बट वापस ऐसे बॉलर है कि डेथ में नहीं आएंगे, ओवर्स तो इनके जल्दी खत्म होंगे। मतीशा पतिराना तीन ओवर्स ये जनरली डेथ में डालते हैं, तो आपको पूरी फैंटेसी वैल्यू इनसे मिलती है एंड डेफिनेटली आप इन्हें ट्राई करेंगे in your base team and GL captaincy vice captaincy choice. In fact base team में भी पहले बॉलिंग करते हुए सीवीसी चॉइस बन जाएंगे। Mustafizur Rahman availability is a concern versus SRH चार मैच में आठ wickets and at Hyderabad eight matches ten wickets. ये पिच इन्हें सूट कर सकती है if there is any hold in the track and first bowling में डेफिनेटली आप टीम में ले सकते हो। महेश तीक्षणा इसलिए डिस्कस कर रहा हूँ क्योंकि इनकेस मुस्तफिजुर रहमान अवेलेबल नहीं है तो इनका रोल आ सकता है in this game. And outside Chepauk काफी अच्छा किया है उन्होंने, फॉर्म रिसेंट नहीं रहा है इनके साथ, बट लेट्स सी अगर स्टार्टिंग इलेवन में रहते हैं तो डेफिनेटली वर्थ कंसिडरिंग। एंड अगर सीएसके को खिलाना है मोइन अली को तो फिर शार्दुल ठाकुर भी आ सकते हैं at Vizag, rather at Hyderabad Vizag is uh, incorrect text there. Six matches, five wickets and versus SRH 14 matches, 12 wickets. तो ठीक ठाक numbers है and definitely worth considering with the bat भी आपको कुछ वैल्यू दे सकते हैं। मैचअप्स की बात की जाए तो मैंने शार्दुल को क्यों मेंशन किया एट द एंड, क्योंकि अगर एक मैचअप है क्लासन का इस गेम में वो है ठाकुर के सामने, दो बार आउट हुए ग्यारह बॉल में एंड सोलह रन ही मारे वहां पे, तो एक इंटरेस्टिंग मैचअप बन सकता है। उसके अलावा अजिंक्य आउट हुए हैं भुवनेश्वर कुमार को छह बार एंड स्ट्राइक रेट सिर्फ 87 का, तो डोंट बी सरप्राइज कि जब अजिंक्य रहाणे क्रीज पर हो भुवनेश्वर कुमार आ जाए straight for bowling. Mayank Agarwal versus Deepak Chahar 115 की स्ट्राइक रेट एंड एक बार आउट हुए हैं। While Ruturaj Gaikwad versus Bhuvneshwar Kumar 30 of 28 no dismissals, but ये एक डेंजर साइन है कि एक डिसमिसल में भी यहाँ पे अराइव हो रहा हो एज स्ट्राइक रेट कुछ खास नहीं। तो इससे आप क्या ले सकते हो टेक अवेज कि भुवनेश्वर एंड दीपक चहर एंड अगर शार्दुल ठाकुर खेलते हैं जीएल में डेफिनेटली इन्हें कंसिडर करिए, स्पेशली जब आप रहाणे, अग्रवाल या गायकवाड़ पे ग्रैंड लीग में चांस ले रहे हो। अब बनाते हैं हमारी आज की तो फैंटेसी टीम की बात की जाए, कीपिंग सेक्शन से हाइनरिक क्लासन एक स्ट्रेट फॉरवर्ड चॉइस आपके लिए। बैटिंग सेक्शन से Rachin, Travis Head and Ruturaj Gaikwad तीनों को नहीं छोड़ना चाहोगे आप। ऑलराउंडर्स में Aiden Markram, Daryl Mitchell and Ravindra Jadeja होंगे आपकी की choices. And bowling section से मतीशा पतिराना एंड पैट कमिंस मेरे लिए होंगे लॉक पिक्स। तो ये है मेरे नौ प्लेयर्स जो डेफिनेटली बेस टीम में रहेंगे एंड जीएल में भी ज्यादातर इन्हीं प्लेयर्स के साथ आपके रोटेशंस भी होंगे। अब आपके लास्ट दो स्लॉट्स आप कैसे भरोगे?
अगर एक अच्छी बैटिंग पिच है तो फिर आप जा सकते हैं with Dube and Abhishek Sharma and topic वही क्लोज करिए। अगर ब्लैक सॉइल से कुछ भी मदद कह रहे हैं पिच रिपोर्ट पे कि कुछ भी हेल्प होगी तो फिर यहाँ फिर आप बॉलिंग सेक्शन में आ जाएंगे। मयंक मार्कंडे अगर सेकंड बॉलिंग समझिए, अगर SRH सेकंड बॉलिंग करती है तो आप मयंक मार्कंडे के साथ जाएंगे। If SRH bowls first फिर आप जाएंगे नटराजन के साथ for death bowling value. And same चीज आप CSK के साथ करोगे, if they bowl second आप जाओगे तीक्षणा के साथ अगर वो खेल रहे हैं of course. If they bowl first फिर आप जा सकते हो one one between Deepak Chahar and Mustafizur Rahman. अब ऑफ कोर्स प्लेइंग 11 पे डिपेंडेंट है ये चीजें, तो जो खेलते हैं उनके साथ हम जाएंगे। अभी के लिए अगर हम अज्यूम कर रहे हैं कि नटराजन एंड मुस्तफिजुर रहमान अवेलेबल नहीं है फॉर दिस गेम, तो जो अच्छी चॉइसेस लग रही हैं CSK bowl first and SRH bowl second is Markande and Deepak Chahar. फिर of course based on the toss मैं आपको फाइनल टीम अपडेट दे दूंगा on Telegram. Captaincy vice captaincy choices की बात की जाए तो जैसे मैंने कहा ना, ब्लैक सॉइल ट्रैक आपके लिए जो एक्स फैक्टर होंगे कौन होंगे उसके लिए आप वीडियो जाके देखिए, सब मैं यहाँ बता दूंगा, सब यहीं स्क्रॉल करके आके देखें तो क्या मजा आएगा। तो जिन्होंने वीडियो नहीं देखा, प्लेयर कार्ड्स में मैंने इंडिविजुअली बताया कौन है आपके की कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी चॉइसेस, पीछे स्क्रॉल करके जरूर वीडियो देखिएगा। अब बनाते हैं, अभी हम चेक करते हैं कौन से हो सकते हैं आपके x factor grand league. And उसके पहले चल रहा है की investment leader board on mymaster11, जहां आप जैसे ज्यादा लीग ज्वाइन करेंगे आपकी रैंक बढ़ेगी on this investment leader board, so don't miss out. And यहाँ पे एंट्री फी भी कम कम है in comparison to other apps, तो आप एंट्री फी बचा रहे हैं, साथ साथ में इन्वेस्टमेंट लीडर बोर्ड में भी आपका रैंक बढ़ता जाएगा। So good chance for you, don't miss out. अब समझते हैं हमारे आज के ग्रैंड लीग ऑप्शंस। मी मरकने ने मरकंडे हमारे low select dark horse pick, high select dropless bomb बताऊंगा आपको on Telegram post toss. And उसके अलावा batting first bowling second Jadeja and Markram हो सकते हैं आपके लिए की choices. Batting second bowling first Pathirana and दोनों सिचुएशंस में ऑइनरिक क्लासेन। तो ये रहे हमारे आज के options. Thank you so much for tuning in. I hope आप सभी को ये प्रीव्यू पसंद आया हो। Please do like, comment, share and subscribe ताकि ये कंटेंट और लोग तक पहुंच पाए। एंड गिव अवेज में ज़रूर पार्टिसिपेट करिए Twitter पे जाके, स्पेशली आपके लिए जो टिकट वाला गिव अवे आपके लिए कराया है। So don't miss out on the chance and जल्दी मिलेंगे एक और प्रीव्यू के लिए। Thank you so much for tuning in.